लोन लेना मा को पड़ा महंगा रिकवरी एजेंट वसूली के दौरान बेटी से कर बैठा प्रेम लेकर हुआ फराद फुलवारी सरीव थाना में यूति के बयान में मामला आया सामने पोलिस की जाच में खुलासा हुआ है कि प्रेमी ने अपनी प्रेमी के मा को लोन दिलाया था और उसके घर पर लोन के रिकवरी के लिए जाया करता था जहांपर दोनों की मुलागात के बाद प्यार का परवान चड़ा, पूलिस दोनों को हिरासत में लेकर पूस्टाच में जोटी हुई है बिहार की राज़ानी पटना पूलिस ने एक प्रेमी जोड़े को अपनी हिरासत मिलिया है पटना की फुलवारी सरी पुलिस ने किराये पर रह रहे हैं एक प्रेमी जोड़े को अपनी हिरासत में लेकर पूस्टाच की तो हैरान करने वाला मामला सामने आया लड़की जार्खंट की हजारी बाग किराने वाली है पुलिस में पोस्टाच में पता चला कि लड़का एक फाइनेंस कमपनी में नौकरी करता है और उसने लड़की की मा को लोन दिलाया था लोन की रिकवरी के लिए अक्सर इवक महिला के घर जाता था जहांपर महिला की बेटी सी उसका प्रेम परसंग सुरू हुआ था उन्होंने बताया कि परिवार उनके साधी के खिलाफ है इसलिए दोनों घर से भाग कर पटना आ गए लड़की जारखन के हजारी बाग किराने वाली है लड़का उसे इलाके में फाइनेंस कंपनी में नौकरी करता था उसने अपनी प्रेमीका के मा को लोन दिलाया था प्रेमी अपनी लोन की रिकवरी के लिए प्रेमीका के घर पर आया करता था जहाँ पर दोनों का इस्क परवान चड़ा जब प्रेमीका के घर वालों को दोनों की प्रेम परसंग की जानकारी मिले तो उनोंने लड़के के साधी के साथ पैच जब प्रेमीका के घर वालों को दोनों की प्रेम परसंग की जानकारी हुई तो उनोंने लड़के के साथ साधी से इनकार कर दिया आज हमारे सीव मंदिल कलाव के पास अमर्द कुमार और रित्व कुमारी जो लगभग चार पाँच महीना से भार्ग के ये लोग रह रहे थे खुलवारी थाना के पास मेरे पास फोन आया उन दोनों को साधी करवाना है ये मंदिल का लगह पास प्रखंड कॉल ने या इन दोनों ने रहने वाले है रामगर के ज्छार्खंड के हैं रहने वाले फे रामगर बताते हैं उसक्या प्रेय सिपर स्था और इतनी को दे दिये और बोले कि आप बन्हें से गुजर्बसर किजिए फिचागी आप